हेलो विद्यार्थियों, विद्या कोचिंग के इस चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं Sunil Kumar, आज मैं आप लोगों को त्रिकोणमिति का चैप्टर 8.1 का क्वेश्चन नंबर 10 और 11 को लेकर आए हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 10 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 में दिया है कि त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, P R plus Q R बराबर 25 सेंटीमीटर और पी क्यू बराबर 5 सेंटीमीटर, तो साइन पी, कोस पी तथा टेन पी का मान निकालें। तो चलिए सबसे पहले हम त्रिभुज पी क्यू आर बनाते हैं जिसका कोण क्यू क्या है, समकोण है। तो सबसे पहले हम एक त्रिभुज बनाएंगे जो होगा समकोण त्रिभुज। तो चलिए यहाँ पे एक त्रिभुज बनाएं। अब यहाँ पे बोल रहा है कि त्रिभुज पी क्यू आर बनाना है जिसका कोण क्यू को समकोण लेना, तो यानी जो समकोण है ऑलरेडी यहाँ पे क्यू होगा, क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है क्यू इज इक्वल टू समकोण। अब यहाँ पे हम पी ले सकते हैं, तो क्यू है आपका समकोण, यहाँ पे आर ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे एक त्रिभुज की रचना हो गया जैसा कि बोल रहा था। त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, क्यू को समकोण कर दिया। यहाँ पे पी क्यू, पी आर और क्यू आर का वैल्यू दिया, यानी पी आर और प्लस क्यू आर का मान दिया है पच्चीस सेंटीमीटर। तो ना आप पी आर का मान ले सकते हैं पच्चीस और ना ही आप क्यू आर का मान ले सकते हैं पच्चीस, क्योंकि दोनों का जोड़ के दिया है। लेकिन यहाँ पे पी क्यू का मान दिया है पाँच सेंटीमीटर, तो पी क्यू का आप ले सकते हैं पाँच सेंटीमीटर। तो चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा, चूँकि समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए पी क्यू आर में, तो समकोण त्रिभुज पी क्यू आर में चलिएगा तो यहाँ पे कोण क्यू, तो कोण क्यू क्या है, तो नब्बे डिग्री है, यानी कोण क्यू नाइन्टी दिया है। और यहाँ पे पी क्यू का मान दिया, पी क्यू का मान कितना दिया है, तो दिया है पाँच सेंटीमीटर। और क्या दिया, तो P R plus Q R का मान दिया है, P R plus Q R दोनों का वैल्यू दिया है, कितना दिया है, तो दिया है पच्चीस सेंटीमीटर। तो चलिए यहाँ से हम पी आर का मान निकालते हैं। तो पी आर का मान निकालिएगा तो यहाँ पे आएगा पच्चीस सेंटीमीटर और माइनस क्या आएगा, क्यू आर आएगा। अब अगर यहाँ पे हम क्यू आर का मान अपने मन से अगर बैठा दें, कुछ भी ले लें, एक्स वाई कुछ भी अगर ले लेंगे, तो यहाँ से पी आर का मान आपका पता हो जाएगा। तो चलिए माना Q R is equal to, यानी क्यू आर को हम एक्स मान लेते हैं, तो Q R is equal to x centimetre. अगर आप क्यू आर को एक्स मान लिए तो उसमें बैठाइए, यानी पी आर बराबर क्या है, तो पच्चीस सेंटीमीटर और माइनस क्यू आर। आप यहाँ पे पच्चीस सेंटीमीटर का पच्चीस सेंटीमीटर लिख देंगे, माइनस क्यू आर का मान लिया है एक्स सेंटीमीटर। अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, यानी पच्चीस माइनस एक्स सेंटीमीटर। इसका मतलब है कि आपका पी क्यू का मान, यानी यहाँ पे पी क्यू का मान दिया है पाँच सेंटीमीटर। अभी जो हम क्यू आर का मान जो है से अपने से, यानी क्यू आर का मान जो है से यहाँ पे एक्स मान लिए, तो पी आर यानी पी आर का मान जो आ गया से कितना आ गया, तो पच्चीस माइनस एक्स सेंटीमीटर, ये जो ऐसे है एक्स सेंटीमीटर। अब यहाँ पे त्रिभुज पी क्यू आर का मान जो है से एक्स के रूप में पता है, तो त्रिभुज पी क्यू आर में पी क्यू का मान जो है से पाँच है, क्यू आर का मान जो है से एक्स मान है और पी आर का मान आया पच्चीस माइनस एक्स। तो यहाँ से चलेंगे इसलिए पाइथागोरस प्रमेय से। तो पाइथागोरस प्रमेय के लिए फॉर्मूला होता है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर और प्लस आधार का स्क्वायर। तो यहाँ पे त्रिभुज पी क्यू आर में कर्ण कौन है, तो पी आर है, तो पी आर का स्क्वायर बराबर क्या होगा, तो लंब, यानी लंब जो है यहाँ पे पी क्यू है, तो पी क्यू का स्क्वायर प्लस आधार कौन है, तो आधार जो है यहाँ पे क्यू आर है, क्यू आर का स्क्वायर। अब यहाँ पे इन मानों को रख करके एक्स का मान निकालेंगे, तो पी आर, पी आर का मान आपको पता है, यानी पी आर का मान जो है से पच्चीस माइनस एक्स है, तो पच्चीस माइनस एक्स का स्क्वायर। सेंटीमीटर तीनों में है, अगर हम तीनों में सेंटीमीटर नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लास्ट में आपको देना पड़ेगा, लास्ट में ले सकते हैं। पी क्यू, पी क्यू का मान जो है यहाँ पे पाँच है, तो पाँच का स्क्वायर प्लस का plus Q R, Q R का मान जो है यहाँ पे एक्स है, तो एक्स का स्क्वायर। अब यहाँ पे इसको हम सोल्व करेंगे, तो यहाँ पे देख रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं कि पच्चीस माइनस एक्स है, तो यहाँ जो है ऐसे ब्रैकेट में ए माइनस बी का होल स्क्वायर के रूप में, क्योंकि पच्चीस को आप ए मानिएगा, एक्स को बी मानेंगे, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर पे चलेगा। तो यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर के लिए फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर, तो ए कौन है, पच्चीस है, तो पच्चीस का square plus B square, B कौन है, तो एक्स है, तो एक्स का स्क्वायर और प्लस मैं minus sorry minus two A B, तो यानी माइनस टू। अब यहाँ पे ए के जगह पे जो है से पच्चीस है इंटू बी, बी के जगह पे कौन है, तो एक्स है, तो ये हो गया। अब यहाँ पे पाँच का स्क्वायर करिएगा आएगा पच्चीस प्लस का प्लस एक्स का स्क्वायर करेंगे आएगा एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे पच्चीस का स्क्वायर करिएगा तो आएगा यहाँ पे छः सौ पच्चीस प्लस एक्स स्क्वायर, पच्चीस दूनी आएगा पचास एक्स बराबर यहाँ पे पच्चीस और प्लस एक्स स्क्वायर। देख रहे हैं कि एक्स स्क्वायर यहाँ भी और एक्स स्क्वायर इधर भी, तो दोनों कट जाएगा क्योंकि दोनों का चिन्ह सेम है। अब यहाँ से एक्स का मान निकालेंगे तो माइनस पचास एक्स बराबर पच्चीस माइनस आएगा छः सौ पच्चीस।
माइनस पचास एक्स बराबर पच्चीस में से घटेगा छः सौ पच्चीस तो आएगा यहाँ पे माइनस छः सौ, माइनस से माइनस कटेगा, एक्स का मान निकालेंगे तो आएगा यहाँ पे छः सौ बटा पचास। अब पचास से काटेंगे छः सौ को, जीरो जीरो कटेगा। अब यहाँ से एक्स का मान निकालेंगे तो पाँच से काटिए इसको साठ को, तो यानी बारह बार में कटेगा, यानी एक्स का मान आ गया बारह। अब लास्ट में हम सेंटीमीटर ले सकते हैं, यानी एक्स का मान आ गया बारह सेंटीमीटर। अब चलेंगे इसलिए यहाँ पे देख रहे हैं कि पी क्यू का मान तो आपको मालूम है, लेकिन क्यू आर का मान, तो इसलिए क्यू आर, क्यू आर का मान जो है माने है एक्स सेंटीमीटर, तो यानी एक्स सेंटीमीटर, एक्स का मान कितना आ गया बारह सेंटीमीटर। अब यहाँ पे पी आर यानी पी आर का मान जो है से माने हैं, पी आर का मान कितना है तो पच्चीस माइनस एक्स सेंटीमीटर, तो यानी पच्चीस माइनस एक्स का मान कितना है, तो एक्स का मान आया बारह सेंटीमीटर, तो पच्चीस में से बारह घटेगा तो कितना आएगा तेरह सेंटीमीटर। तो चलिए यहाँ पे हम त्रिभुज पी क्यू आर में भुजा पी क्यू, क्यू आर और पी आर को निकाल लिए। तो चलिए अब निकालना हमको क्या है, तो निकालने के लिए बोल रहा है कि यहाँ पे साइन पी, कोस पी तथा टेन पी का मान निकालें। तो चलिए हम चलेंगे इसलिए साइन पी, तो साइन पी, तो चलिए हम एक बार फिगर को देखते हैं। यहाँ पे पी के लिए बोल रहा है तो साइन का निष्पत्ति होता है, साइन का होता है पी अपॉन एच, लेकिन पी के लिए पी कौन होगा, तो चलिए फिगर में पी के लिए पी की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे क्यू आर होगा। पी के लिए पी कौन होगा, क्यू आर होगा, यानी पी के सामने वाला, तो क्यू आर। तो क्यू आर का मान जो है अभी हम निकालें, क्यू आर का मान कितना आया, तो क्यू आर का मान जो है यहाँ पे बारह सेंटीमीटर, तो लिख देंगे यहाँ पे बारह सेंटीमीटर। और एच यानी एच का मतलब कि एच तो आपका बदलेगा नहीं, तो एच जो है यहाँ पे पच्चीस माइनस एक्स यानी यहाँ पे आया था आपका तेरह सेंटीमीटर, तो लिख देंगे तेरह सेंटीमीटर। सी एम से सी एम कैंसिल, तो यहाँ पे आएगा बारह बटा तेरह, ये हो गया। अब बोल रहा है कि यहाँ पे कॉस पी निकालें, तो कॉस पी, तो कॉस का होता है बी बटा एच, लेकिन चलेंगे पी के लिए, तो यहाँ पे फिगर में देखेंगे कि पी के लिए बी कौन होगा, तो पी के लिए पी के सामने वाला जो है से पी हो गया, तो बी होगा यहाँ पे पी क्यू, तो यानी पी क्यू कितना है तो पाँच सेंटीमीटर। और एच तो आपको बदलेगा नहीं, तो एच आपका वही हो गया तेरह सेंटीमीटर। अब सी एम से सी एम कैंसिल, तो यहाँ पे आएगा पाँच बटा तेरह। तथा क्या बोल रहा है कि टेन पी का मान निकालें, तथा टेन पी, तो टेन का होता है पी अपॉन बी, लेकिन पी के लिए पी अभी हम बताएं कि पी के लिए पी जो है यहाँ पे कितना होगा, तो बारह सेंटीमीटर, क्योंकि पी के लिए पी बोल रहा है, तो पी के लिए पी जो है से क्यू आर होगा, तो क्यू आर का मान अभी हम निकालें कि बारह सेंटीमीटर। और बी की अगर बात किया जाए तो बी तो आपका ये हो गया, बी यानी पी क्यू हो गया, तो पी क्यू आपका दिया है पाँच सेंटीमीटर, तो लिख देंगे पाँच सेंटीमीटर। यहाँ पे सी एम से सी एम कैंसिल, तो आएगा बारह बटा पाँच। इस तरीक़ा से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व किए। चलिए उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए स्टूडेंट, अब हम क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में बोल रहा है कि बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, यानी टेन ए का मान जो है से सदैव एक से कम होता है, ये सत्य है या असत्य? तो ये जो है से बिल्कुल भी सत्य नहीं है, यानी असत्य है, क्योंकि टेन ए का मान सदैव एक से कम नहीं होता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। जैसे अभी हमने निकाला टेन ए का मान बारह बटा पाँच, तो बारह बटा पाँच के मतलब है कि ये जो है से वन से ज़्यादा है, तो इसलिए टेन ए का मान सदैव एक से कम नहीं हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, तो पहला का असत्य होगा। दूसरा बोल रहा है कि कोण ए के किसी मान के लिए सेक इज इक्वल टू बारह बटा पाँच, तो यानी कोण ए के लिए किसी मान के लिए sec A is equal to बारह बटा पाँच हो सकता है। जैसे हम कोई भी अगर मान लीजिए कि मान को लेकर चलते हैं तो कोई ना कोई मान ऐसा है जिसके लिए सेक ए का मान जो है सो बारह बटा पाँच होता है, तो इसका सत्य होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा में दिया है, तीसरा में दिया है कि कोस कोण ए के कोसेकेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है, तो नहीं, यानी कोस ए कोण ए के कोसेकेंट का नहीं है, बल्कि ये जो है से कोसेक का मतलब कोसेकेंट होता है, तो इसलिए यहाँ पे कोस ए का कोण ए का कोसेकेंट नहीं होगा, ये जो है से कोसेक के लिए होगा, तो ये भी आपका क्या हो गया, असत्य हो गया। चलिए चौथा देखते हैं। चौथा बोल रहा है कि कोट ए, कोट ए और ए का गुणनफल होता है, तो नहीं, ये भी असत्य है, क्योंकि कोट ए जो है और कोट ए का गुणनफल नहीं है, क्योंकि कोट और ए में ए जो है थीटा है, इसलिए कोट और ए का गुणनफल नहीं होगा, तो ये भी क्या हो गया, असत्य हो गया। पांचवा बोल रहा है किसी भी, किसी भी कोण थीटा के लिए sine theta is equal to चार बटा तीन हो सकता है या नहीं, तो हाँ हो सकता है, यह भी सत्य होगा, क्योंकि कोई भी थीटा ऐसा होगा जिसका मान चार बटा तीन होता है। तो चलिए आज का टॉपिक यहीं तक था। ये वीडियो आप लोगों का पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.